हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि एनएमसी का रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या है अब्रॉड स्टूडेंट्स के लिए, जो जो बच्चे अब्रॉड MBBS करना चाहते हैं उनके उनके लिए रूल क्या है। तो ये रूल 18 नवंबर 2021 को आया था, मतलब 18 नवंबर 2021 से लागू हो रहा है ये रूल। तो और इस ये एनएमसी का रूल क्या है, जो बच्चे पहले ही एडमिशन ले चुके हैं अठारह नवंबर 2021 से पहले, वो एम सी एम सी आई के रूल में आते हैं, और जो 18 नवंबर 2021 के बाद एडमिशन लिए वो एनएमसी के रूल में आते हैं। तो एनएमसी के रूल के अकॉर्डिंग कोई भी फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट जो भी होगा उनके लिए पहला पॉइंट है मिनिमम कोर्स 54 मंथ्स का होना चाहिए। और <clears throat> दूसरा पॉइंट ये है कि उसको 12 month internship, 12 month internship same college से होना चाहिए। तीसरा पॉइंट ये है कि मीडियम ऑफ कोर्स जो होना चाहिए वो इंग्लिश में होना चाहिए। कुछ कुछ कॉलेज हैं रसिया में जो फर्स्ट से थर्ड ईयर तक इंग्लिश में करवाएगा और कुछ थर्ड ईयर से सिक्स्थ ईयर तक रशियन में कराएगा, तो ये ऐसे वैलिड नहीं होगा। लेकिन अब धीरे धीरे सारा रसिया का कॉलेज भी इंग्लिश एजुकेशन में भी आ रहा है। तो आपको ऐसे से बच के रहना है और आपको पता करके रखना है कि कौन सा बाइलिंगुअल नहीं है, बस मोड ऑफ एजुकेशन बस इंग्लिश होना चाहिए, वही एनएमसी मानेगी। फोर्थ पॉइंट ये है कि उसमें ऑल मैंडेटरी सब्जेक्ट होना चाहिए, मतलब कि हर मतलब कि टोटल 19 सब्जेक्ट तुम्हारे 6 ईयर के ड्यूरेशन में होना चाहिए। एनएमसी का फिफ्थ रूल है जो आपको डिग्री मिले उसके साथ साथ आपको उस नेटिव कंट्री में प्रैक्टिस करने का वो लाइसेंस दे, ये फिफ्थ रूल है। एंड सिक्स्थ रूल है कि आपको जब आप इफ़ इंडिया वापस आना चाहते हैं तो आपको 12 मंथ इंडिया में इंटर्नशिप करना पड़ेगा। सेवेंथ रूल है इंडिया में आपको लाइसेंस लेने के लिए एफएमजीई या फिर नेक्स्ट का एग्ज़ाम आपको देना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू दैट टाइम. तो अभी तो एफएमजी चल रही है, अब इफ़ आगे ईयर में नेक्स्ट आएगा तो आपको नेक्स्ट देना पड़ेगा, ये अकॉर्डिंग टू एनएमसी रूल्स है। तो कैसे पता करें कि कोई कॉलेज एनएमसी या डब्ल्यू एच ओ वेरीफाइड है या नहीं, तो सिंपली इसके लिए आपको ब्राउज़र पे जाना है और लिखना है डब्ल्यू डॉम्स, और सबसे ऊपर जो आएगा उस पर क्लिक करना है।
सर्च पे क्लिक करना है, world directory of medical schools. जैसे कि आपका कोई कंट्री चूज़ करना है, जैसे आप Kazakhstan चूज़ किए या रशिया चूज़ किए, तो मैं Kazakhstan चूज़ कर रहा हूँ। के ए ये रहा Kazakhstan, क्लिक किया और सर्च किया, ठीक। तो अब इसमें मेरे को देखना है, जैसे मेरा कॉलेज है Semey medical university, university Semey medical university के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन आ जाएगा कि <clears throat> स्कूल टाइप कौन सा है, पब्लिक है या प्राइवेट है, ईयर ऑफ कब स्टार्ट हुआ, 1952 में हुआ, आ, कौन से लैंग्वेज में पढ़ाता है, रशियन, कजाक, इंग्लिश सब पढ़ाता है। क्लिनिकल ट्रेनिंग्स कितना है, तो मेरे कॉलेज का one of the best college है ये Kazakhstan का, तो ये इसमें क्लिनिकल ट्रेनिंग 50 टू 74 परसेंटेज पढ़ाता है ये, और कब से क्या हुआ और सब कुछ आपको इसमें इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कौन सा डिग्री देता है, कितने सेवन ईयर का, सिक्स ईयर का कौन सा देता है। ये सेवन ईयर इंक्लूडेड है, तो ये इंटर्नशिप के साथ का बता रहा है, लेकिन मेरा फाइव ईयर का कोर्स है। और ई सी एफ एम जी या मतलब कि आप यूरोप में जा सकते हैं कि नहीं जा सकते हैं, ये भी यहाँ पे है, तो आप एलिजिबल हैं यूरोप में अप्लाई करने के लिए। डब्ल्यू एच ओ वेरीफाइड है।